अरविंद का रुख करेंगे। अरविंद, श्रद्धा के माता पिता क्या कुछ कह रहे हैं, उनकी प्रतिक्रिया क्या है? थोड़ी देर पहले जब आप जुड़े हुए थे तो वो बता रहे थे कि पुलिस आ, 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 लेकर उनको फ्लैट पर गई थी आरोपी के, और क्या कुछ उन्होंने बयां किया, तफसील से बताएं।
देखिए देखिए आशुतोष, मैं सबसे पहले बताऊं कि जो अर्पिता जिसका जिक्र कर रही थी, मैं आपको बताऊं सिर्फ aaj tak के पास ये आधिकारिक पुष्टि आ चुकी है अब कि जो महरौली का नाला जो अर्पिता दिखा रही थी aaj tak पर अपने दर्शकों को, वो नाला और वहीं से निशानदेही पर हड्डियां रिकवर की है फर्स्ट डे, जिस दिन हत्याकांड का खुलासा किया आफताब ने। आफताब को एफएसएल की टीम और Delhi Police की टीम वहां पर लेकर गई थी और वहां से हड्डियां रिकवर हुई है और उन हड्डियों का मिलान श्रद्धा के पिता का एम्स में डीएनए लिया जा चुका है और दोनों का मैच हो गया तो एक बड़ा ब्रेक थ्रू होगा न सिर्फ Delhi Police के लिए बल्कि एफएसएल की टीम के लिए।
बिल्कुल।
उसके अलावा उनके पिता ने यह बताया कि किस तरीके से जब उसने हत्याकांड का पहली बार खुलासा किया तो कितना वो नॉर्मल था, बहुत आराम से उसने बोला कि उसने श्रद्धा की हत्या कर दी। और वही आ, आफताब जब उससे एक महीने पहले मुंबई पुलिस पूछ रही थी तो बहुत नॉर्मल होकर, बहुत कॉन्फिडेंट होकर वो बोल रहा था कि श्रद्धा तो कहीं चली गई, उसका तो ब्रेकअप हो गया। यानी कॉन्फिडेंस की वजह यही थी कि छह महीने उसे मिले थे सबूत मिटाने के लिए और एक एक करके उसने तमाम सबूत मिटाने की पुरजोर कोशिश की।
हम्म
लेकिन उसके घर से आपको बताऊं जो aaj tak को एक्सक्लूसिव जानकारी मिली है, किचन से एफएसएल की टीम को एक ब्लड स्टेन मिला है जिसकी जांच की जा रही है।
हम्म
आफताब से जब पूछा गया तो आफताब ने बताया कि किचन में भी एक बॉडी का टुकड़ा उसने रखा था, तो बहुत मुमकिन है कि उसने तमाम घर साफ कर दिए, फ्रिज साफ कर दिया, बाथरूम साफ कर दिया, लेकिन किचन साफ करने में चूक हो गई।
हम्म
वहां एक ब्लड स्टेन मिला है जिसको, जिसका सैंपल जांच के लिए लिया गया। इसके अलावा कई ऐसे evidence हैं जो आफताब के खिलाफ जाते हैं। हालांकि अभी भी वो हथियार जिससे बॉडी के टुकड़े किए गए थे वो तलाशना पुलिस के लिए चुनौती है और पुलिस उसके लिए लगातार कोशिश कर रही है। लेकिन अब ये केस धीरे धीरे सर्कमस्टेंशियल evidence की तरफ, आ, केस की तरफ जा रहा है और सर्कमस्टेंशियल evidence वो सब तमाम जो है आफताब के खिलाफ जाते ही है।
हम्म
जैसे मसलन पहला झूठ वो बोलता है कि श्रद्धा तो 22 मई को ही चली गई थी, लेकिन श्रद्धा का मोबाइल फोन छतरपुर इलाके में ही एक्टिव था और 22 तारीख को वो कहता है चली गई है, लेकिन 26 तारीख को उसका मोबाइल फोन एक्टिव रहता है जिससे चौवन हजार रुपए ट्रांसफर होते हैं और लोकेशन छतरपुर की आती है।
हम्म
तो एक एक करके कई ऐसे गवाह हैं जो आफताब के खिलाफ जाते हैं और Aftab, आफताब ने उनके, आफताब को पहचान भी लिया है उन्होंने, चाहे फ्रिज जिससे खरीदा था, चाहे आरी जिससे खरीदी थी, चाहे जिस डॉक्टर से अपना इलाज कराया था जब बॉडी का, काटते वक्त उसके हाथ में चोट लग गई थी।
हम्म हम्म
तो ये तमाम evidence उसके साथ जा रहे हैं। उसके अलावा श्रद्धा के मोबाइल फोन की कॉल डिटेल, भले ही मोबाइल रिकवर नहीं हुआ हो, लेकिन कॉल डिटेल से जो आफताब है उसके झूठ का पर्दाफाश हो रहा है साफ साफ।
अरविंद, जरा दर्शकों को तुरंत बताएं, थोड़ा जल्दी से बता दें कि ये केस सामने कैसे आया और छह महीने का वक्त कैसे लग गया ये पता करने में और ये एक्सेप्ट कराने में आफताब के पास पुलिस को पहुंचने में कि हां यही कातिल है।
देखिए, जो आफताब है वो इतना शातिर है कि तकरीबन एक महीने तक तो उसने दिल्ली और मुंबई पुलिस दोनों को गुमराह किया। आपको बताऊं, इतना कॉन्फिडेंट, इतना शातिर क्रिमिनल है ये, आ, जैसा आ, सूत्र हमें बता रहे हैं। क्योंकि आ, जो आ, श्रद्धा का एक दोस्त है उसने जाकर श्रद्धा के पिता को बताया कि तकरीबन ढाई महीने से वो श्रद्धा का मोबाइल फोन आ, लगातार मिला रहा है, लेकिन मोबाइल स्विच ऑफ स्विच ऑफ है, कुछ गड़बड़ लग रहा है। उसके बाद श्रद्धा के पिता जाते हैं मुंबई पुलिस के पास, मुंबई पुलिस के पास मिसिंग की कंप्लेन दर्ज कराते हैं, जहां श्रद्धा के पिता ये कहते हैं कि वो आफताब के साथ ही गई थी। जाहिर सी बात है, आफताब से मुंबई पुलिस पूछताछ करती है, वो लगातार गुमराह करता है कि 22 मई को उसका ब्रेकअप हो गया था, श्रद्धा वहां से चली गई थी।
ठीक।
इसकी जानकारी जब Delhi Police को दी जाती है, उसके बाद जब कॉल डिटेल निकाला जाता है जिसमें श्रद्धा की मौजूदगी यानी मोबाइल की मौजूदगी छतरपुर इलाके में दिखाई जाती है, उसके बाद फिर उससे कड़ाई से पूछताछ होती है और एक एक करके वो कबूल करता जाता है कि किस तरह से उसने हत्याकांड को अंजाम दिया, किस तरह से उसने बॉडी को बॉडी के टुकड़े किए और 18 पॉलिथीन में उसने फ्रिज में रखा था।
जय
तो उसके बाद उसके झूठ का पर्दाफाश हो गया। फिलहाल उससे पूछताछ की जा रही है। पांच दिन की कस्टडी में रखा गया था और अब से कुछ देर बाद साकेत कोर्ट में उसकी पेशी होगी और Delhi Police उसकी और पुलिस कस्टडी की मांग करेगी।
हम्म।
आज तो।
और कातिल बच भी नहीं सकता। कहते हैं कि थोड़ा वक्त जरूर लगता है, लेकिन कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं, कोई इससे बच नहीं सकता।